हेलो दोस्तों, आशा करते हैं आप लोग बहुत अच्छे होंगे। The perfect study में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। B.Ed 2nd Semester की क्लास स्टार्ट हो रही है और आज ये आपकी B.Ed 2nd Semester की फर्स्ट क्लास है। और आज हम लोग अपने इस क्लास में किस पेपर को डिस्कस करने जा रहे हैं, तो विद्यालय प्रबंधन और नेतृत्व यानी School Management And Leadership को डिस्कस करेंगे। ये क्लास किसके किसके यूजफुल है पहले ये आप लोग समझ लीजिए। यदि आपकी यूनिवर्सिटी महाराजा सुहेलदेव राज्य विश्वविद्यालय है तब तो बहुत अच्छी बात है। यदि आप किसी अन्य यूनिवर्सिटी से भी B.Ed कर रहे हो और यदि आपके सिलेबस का पार्ट है शैक्षिक प्रशासन या फिर विद्यालय प्रबंधन और नेतृत्व, तो पूरी क्लास को जितनी क्लास इसमें होगी आप लोग कवर कर सकते हो अपने सिलेबस के अकॉर्डिंग। ठीक है, आइए अब दोस्त हम लोग क्लास की शुरुआत करने जा रहे हैं और एक एक पॉइंट हम लोग समझेंगे कि साहब क्या होता है शैक्षिक प्रशासन, क्या होता है एजुकेशनल एडमिनिस्ट्रेशन। इसमें आपको मुख्य रूप से इस आज हम लोग अपने इस क्लास में शैक्षिक प्रशासन के हम लोग अर्थ को समझेंगे, इसके स्वरूप को हम लोग यहाँ पे समझने का प्रयास करेंगे और एक तरीके से इसके कौन कौन से आधार हैं उनकी बात करेंगे। पहली क्लास है, बहुत ही डेप्थ में, बहुत ही शांति से आप लोग देखिएगा, आपका एक एक डाउट हम लोग दूर करने का पूरा पूरा प्रयास करेंगे। ठीक है, आइए सबसे पहले हम लोग यहाँ पे क्लास की शुरुआत करते हैं, बेसिक इंफॉर्मेशन दे देते हैं आपको कि शैक्षिक प्रशासन की दोस्त यदि हम लोग बात करें तो इसमें सबसे पहला वर्ड आपको क्या समझने की आवश्यकता है, तो कहोगे सर जी सबसे पहले आप प्रशासन को समझा दीजिए कि आखिर प्रशासन होता क्या है। तो ध्यान से दोस्त मेरी बात को समझिएगा, प्रशासन एक तरीके से प्रशासन की उत्पत्ति कहां से हुई, तो कहोगे सर जी इसे अंग्रेजी में एडमिनिस्ट्रेशन कहते हैं। क्या कहते हैं? अंग्रेजी में एडमिनिस्ट्रेशन कहते हैं। और दोस्त ध्यान से मेरी बात को समझिएगा, यदि एडमिनिस्ट्रेशन की उत्पत्ति की हम लोग बात करें तो किससे हुई है, तो आप तुरंत कहोगे सर जी ये लैटिन भाषा के, तुरंत आप कहोगे सर ये लैटिन भाषा के किससे हुई है, तो मिनिस्टर शब्द से हुई है। किससे? तो कहोगे सर मिनिस्टर शब्द से हुई है। और मिनिस्टर का अर्थ क्या होता है, ध्यान से मेरी बात को समझिएगा, लैटिन भाषा में मिनिस्टर का अर्थ क्या होता है, तो दूसरे व्यक्ति की सहायता करना या फिर दूसरों की सेवा में लगे रहना ही मिनिस्टर का अर्थ होता है। तो यहां पे आपका पहला डाउट क्लियर हो जाना चाहिए कि प्रशासन का दोस्त अर्थ क्या होता है, तो दूसरों की सेवा करते रहना ही हम एडमिनिस्ट्रेशन या फिर प्रशासन का मुख्य रूप से अर्थ यहां पे निकालते हैं। ठीक है, अब इसी के साथ एक शब्द यहां पे जुड़ गया शैक्षिक प्रशासन। तो सर शैक्षिक प्रशासन का अर्थ क्या होता है दोस्त, इसे आप लोग समझ लीजिए, आपका समझिए पूरा निष्कर्ष यहीं से निकलेगा कि शैक्षिक प्रशासन का अर्थ हम लोग ये कह सकते हैं कि शिक्षा संबंधी क्या करना, तो कहोगे सर जी योजना बनाना। ठीक है, शिक्षा संबंधी योजना बनाना, शिक्षा संबंधी क्या करना, तो कहोगे सर जी शिक्षा संबंधी व्यवस्था करना ही शैक्षिक प्रशासन का मुख्य कार्य होता है। तो यहां पे आपको दो पॉइंट क्लियर करके तभी हम लोग आगे चलेंगे। सबसे पहले यदि आपसे यह पूछा जाए कि प्रशासन का अर्थ क्या होता है, तो दूसरे व्यक्तियों की सहायता करना या फिर दूसरे व्यक्ति की सेवा में लगे रहना ही एडमिनिस्ट्रेशन का प्रमुख कार्य होता है। और एडमिनिस्ट्रेशन किस शब्द से इसकी उत्पत्ति हुई है, तो लैटिन भाषा के मिनिस्टर शब्द से हुई है, जिसका अर्थ ही होता है कि दूसरों की सेवा करना या फिर दूसरे की सेवा सेवा में लगे रहना ही इसका मुख्य अर्थ होता, ठीक है। चलो इतना समझ गए तो एक बार यस कर दीजिए कि हाँ सर हम इतना समझ गए कि शैक्षिक प्रशासन का अर्थ क्या होता, ठीक है। आइए अब हम लोग आगे कंटिन्यू करते हैं और एक एक पॉइंट को बड़े डेप्थ में समझेंगे कि क्यों शैक्षिक प्रशासन या फिर प्रशासन को विज्ञान और कला कहा जाता है और पॉलिटिक्स में और आपके प्रशासन में क्या अंतर है, दोनों कैसे एक दूसरे के समानांतर है, सारी पॉइंटों की हम लोग बात करेंगे। और सबसे पहले दोस्त हम लोग क्लास शुरुआत करें आपके प्रशासन से, तो प्रशासन का मुख्य अर्थ क्या होता है अगर यहां से हम लोग समझे तो किसी भी संगठन के कार्य को सुचारू रूप से चलाने के लिए प्रशासन की आवश्यकता पड़ती ही पड़ती है। एग्जाम्पल के तौर पर ध्यान से मेरी बात को समझिएगा, आपका विद्यालय देख लीजिए, ठीक है, सीधे सीधे आपके एजुकेशन से जोड़ के बताएंगे और दिल से रिक्वेस्ट करेंगे कि पूरी क्लास को जितने बच्चे हैं बड़े थम से देखिएगा ताकि आपका एक एक कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए और अच्छा से अच्छा स्कोर आप गेन करिए, ठीक है। अगर दोस्त प्रशासन की बात करें तो किसी संगठन के कार्य को सुचारू रूप से चलाने के लिए ही प्रशासन की आवश्यकता पड़ती है। अच्छा ये बताओ कि विद्यालय में किसकी आवश्यकता पड़ती है? कहोगे सर जी विद्यालय में भी हमारे प्रशासन की आवश्यकता पड़ती है। जैसे ध्यान से मेरी बात को समझिएगा, किस क्लास टीचर को या फिर कहने का मतलब किस टीचर को रखा जाए, किस टीचर को स्किप किया जाए, या फिर नए टीचरों की हायरिंग की जाए, या फिर जो कि पुराने टीचर हैं उनको किस वे में पढ़ाने के लिए प्रेरित किया जाए, समाज के साथ उनको घुलने मिलने के लिए बोला जाए, समाज की जो नीडें हैं उनको अडॉप्ट करने की आवश्यकता बोली जाए, तो ये सारा कार्य मैनेज कौन करता है? तो एडमिनिस्ट्रेशन करता है। सर इसको पूरा का पूरा मैनेज करने का कार्य ही आपका प्रशासन करता है। तो प्रशासन का मुख्य अर्थ दोस्त कहीं फीड कर लीजिएगा अपने माइंड में, किसी भी संगठन के कार्य को सुचारू रूप से चलाने के लिए, कंटिन्यूअस किसी कार्य को चलाने के लिए बेहतरीन रूप में आपको प्रशासन की आवश्यकता पड़ेगी ही पड़ेगी। यही प्रशासन की मुख्य रूप से भूमिका होती है। उम्मीद करते इस कॉन्सेप्ट को आप समझ गए होंगे, बिल्कुल इजी वे में चलेंगे ताकि आपका पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए, ठीक है। प्रशासन वर्तमान समय की एक तरीके से अनिवार्य आवश्यकता हो गई है। किसी भी संगठन को आप देखे देखते होंगे कि बिना प्रशासन को भैया एक तरीके से हम चला ही नहीं सकते। इस पॉइंट को सभी लोग सुनिश्चित कर लीजिएगा, ठीक है। किसी भी समाज की संरचना उसके प्रशासन से ही सुनिश्चित होती है। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे आप ये बना दिए, मान लीजिए आप कोई रूल बना दिए, ठीक है, आप एक तरीके से रूल बना दिए कि भैया जो हमारे समाज में है वो सुबह सुबह सबको क्या करेगा, प्रणाम करेगा। फिर आप एक तरीके से उसी को एक प्रशासन का निर्धारण करेंगे कि जो व्यक्ति सुबह सुबह प्रणाम नहीं करेगा सबको, उसको हम अपने समाज से निष्कासित कर देंगे। या फिर आप एक तरीके से एक तरीके से रूल बना दिए अपने विद्यालय में, एक कानून अपने विद्यालय में बना दिए कि एक तरीके से सुबह दस बजे के पहले पहले जितने भी टीचर हैं, जितने भी स्टूडेंट हैं, सबको क्लास में आ जाना है।
सबको विद्यालय में आ जाना है। अच्छा ठीक है, आपने रूल तो बना दिया, लेकिन बताओ भैया उसको फॉलो कौन करेगा, उसको एक तरीके से मैनेज कौन करेगा, उसको फॉलो करवाएगा कौन? तो कहोगे सर जी प्रशासन करवाएगा। और प्रशासन किसके द्वारा करवाएगा? तो कहोगे सर जी वो प्रशासक के द्वारा कराएगा। इतना दोस्त इसके बारे में आप लोग जानते रहिएगा। अब हम चलेंगे इसके रिवीजन पे, उसके बाद ही अगले पॉइंट पे चलेंगे। रिवीजन हम बस इतना कराना आपको चाह रहे हैं कि दोस्त हम आपके दिमाग में बस इतना फीड करवाना चाह रहे हैं कि एडमिनिस्ट्रेशन आखिर होता क्या है। बस इतना आप लोग यदि जान गए तो प्रशासन का कार्य ही होता है किसी भी कार्य को सुचारू रूप से या फिर किसी संगठन के या फिर किसी समूह के कार्य को सुचारू रूप से चलाने का उत्तरदायित्व तो किस पे होता है, तो एडमिनिस्ट्रेशन पे होता है सर, प्रशासन पे होता। बस इतना आप लोग जान लीजिएगा। अच्छा, इसी के साथ साथ एक शब्द जुड़ गया है यहां पे, एक तरीके से शैक्षिक प्रशासन, तो शिक्षा से संबंधित और एक तरीके से योजना बनाना, शिक्षा की व्यवस्था करना, शिक्षा का मूल्यांकन संबंधी कार्य करना ही एजुकेशनल एडमिनिस्ट्रेशन का मुख्य कार्य होता है। उम्मीद करते दोस्त इतने कॉन्सेप्ट को समझ गए होंगे। अब हम लोग आगे कंटिन्यू करते हैं, ठीक। आइए अब यहाँ पे आपको दो पॉइंट हम समझाएंगे बड़े सच्चे दिल के साथ। और कल हम Telegram पे आपसे पूछे भी थे कि एक तरीके से प्रशासन में सरकार में क्या अंतर है। उसके पहले दोस्त यहाँ पे एक की पॉइंट आप लोग समझिए कि शिक्षा प्रशासन और लोक प्रशासन में कुछ अंतर होता है या नहीं होता। बस इतना आप लोग यहाँ पे समझ लीजिएगा, इंपॉर्टेंट होगा। ध्यान से दोस्त मेरी बात को समझिएगा। आपको हम लेके चलेंगे आपके फर्स्ट सेमेस्टर में, और फर्स्ट सेमेस्टर में हमने आपको एक कॉन्सेप्ट बताया था कि जो दोस्त आपका विकास होता है ना, इसी के अंतर्गत आपकी क्या आ जाती है, वृद्धि आ जाती है। यानी देखो वृद्धि विकास दोनों अलग अलग हैं, लेकिन इसे यदि व्यापक वे में आप समझेंगे तो यही पाएंगे कि वृद्धि जो होती है वो विकास में ही समाहित होती है। उसी प्रकार मेरे भाई मेरी बहन, उसी प्रकार शिक्षा प्रशासन जो है वो एक तरीके से लोक प्रशासन से तो अलग है, लेकिन ध्यान से मेरी बात को समझिएगा, जब इसे बड़े व्यापक वे में हम लोग दोस्त समझते हैं तो इतना मान के चलते हैं कि शिक्षा प्रशासन लोक प्रशासन से ही निकला हुआ स्वरूप होता है या फिर लोक प्रशासन का ही एक एक तरीके से अंग होता है। अब कहोगे सर थोड़ा सा लोक प्रशासन को बता दीजिए कि यहां पे लोक प्रशासन क्या होता है। ध्यान से दोस्त मेरी बात को यहां पे समझिएगा, प्रशासन का वह अंग जो सामान्य जनता के लिए लाभकारी हो उसे हम लोग लोक प्रशासन कहते हैं। कहीं अगर नोट करें, नोट करके लिख लीजिएगा, बड़े इजी वे में समझा रहे हैं। लोक प्रशासन यानी प्रशासन का एडमिनिस्ट्रेशन का वह पार्ट, वह अंग जो सामान्य जनता के लिए हितकारी हो, जो सामान्य जनता के लिए लाभकारी हो, उसे हम लोग लोक प्रशासन कहते हैं। दोस्त इतना यहां पे आप लोग समझते हुए रहिएगा। और शिक्षा प्रशासन लोक प्रशासन से ही निकला हुआ है, लेकिन फिर भी अपने आप में यह अपना अस्तित्व रखता है, क्योंकि शिक्षा प्रशासन में हम लोग मानव मूल्यों की बात करते हैं, सामाजिक मूल्यों की बात करते हैं, जो समाज में परिवर्तन करना चाहते हैं, जो समाज में परिवर्तन चाहते हैं, उन सब की बात हम लोग शिक्षा प्रशासन में करते हैं। बल्कि लोक प्रशासन में जनता को सही वे में उनके जो अधिकार है उनको दिलवाने के हम कार्य करते हैं। तो दोनों में बेसिक रूप में अंतर भी है, लेकिन व्यापक रूप में देखा जाए दोस्त तो आपका जो शिक्षा प्रशासन है वो लोक प्रशासन से ही निकला हुआ है। इस कॉन्सेप्ट को यदि समझ गए तो पूरा खेल समझ जाएंगे, ठीक है। आइए अब थोड़ा सा आगे समझिए। प्रशासन एक महत्वपूर्ण पद है जिसकी जिसकी एक तरीके जिसकी व्यवस्थित एवं सुस्पष्ट व्याख्या लोक प्रशासन में किया जाता है। इस पॉइंट को सभी लोग जानते हैं कि अगर एडमिनिस्ट्रेशन की बात आती है तो हम लोग सामान्य रूप से यही कहते हैं भैया लोक प्रशासन, यानी प्रशासन मतलब लोक प्रशासन जो जनता के लिए कार्य करे, यानी एक ऐसी एजेंसी, एक ऐसे एक तरीके से एक ऐसा समूह जो जनता के लिए कार्य करे, उसी को हम लोक प्रशासन कह देते हैं, जो जनता के हितकारी के लिए कार्य करे, ठीक है। यानी जो लोक प्रशासन है वो प्रशासन का अंग है और जो शिक्षा प्रशासन है वो लोक प्रशासन का अंग है। इतना आप लोग जानते रहिएगा। शिक्षा प्रशासन लोक प्रशासन का एक अभिन्न अंग होते हुए फिर भी एक तरीके से अपने आप में उसका अस्तित्व होता है, फिर भी यानी लोक प्रशासन से शिक्षा प्रशासन एक तरीके से कहने का मतलब है थोड़ा सा उससे डिफरेंट होता ही होता है, क्योंकि इसका संबंध यानी जो शिक्षा प्रशासन है इसका संबंध जो विद्यालयों से है और विद्यालय स्वयं में एक विशेष संस्था होती है दोस्त, इतना आप लोग यहाँ पे समझिएगा। देखो अगर शिक्षा प्रशासन की यहाँ पे हम लोग बात कर रहे हैं, बस की पॉइंट को आप लोग यहाँ पे समझ लीजिए। अगर दोस्त यहाँ पे हम लोग शिक्षा प्रशासन की बात कर रहे हैं तो आप सभी को पता है विद्यालय का अपना एक कहते हैं ना, विद्यालय चार दीवारियों में बंद एक एक तरीके से एक छोटा समाज होता है। अब अगर जब विद्यालय को आप समाज डिफाइन कर रहे हो तो समाज का तो अपना स्वयं का प्रशासन होता है ना, उसी प्रकार विद्यालय का अपना स्वयं का प्रशासन होता है, जिसे हम लोग शैक्षिक प्रशासन या फिर एक तरीके से एजुकेशनल एडमिनिस्ट्रेशन या फिर शिक्षा प्रशासन के नाम से जानते हैं। दोस्त इस की पॉइंट को आप लोग अच्छे से समझिएगा, पहली क्लास है, थम के समझेंगे और निष्कर्ष बताते हुए चलेंगे, कभी आप भूलने वालों में से नहीं हो, ठीक है। चलो अब उम्मीद करते हैं आप लोक प्रशासन और एक तरीके से शिक्षा प्रशासन में डिफरेंस समझ गए होंगे। लोक प्रशासन किसका अंग है तो कहोगे सर जी ये प्रशासन का अंग है, और शिक्षा प्रशासन किसका अंग है? लोक प्रशासन का अंग होते हुए भी अपना अलग अस्तित्व रखता है, क्योंकि आपका अच्छे से पता होगा कि जो विद्यालय होते हैं वे अपने आप में एक संगठन होते हैं और हर संगठन का अपना प्रशासन होता है। यानी एक तरीके से विद्यालय में कैसे हमें नियोजन करना है, कैसे हमें प्लानिंग करना है, कैसे व्यवस्थापन करना है, कैसे योजना बनाना है, ये सारा कार्य अपना एक तरीके से अलग रूप में कौन करता है तो शिक्षा प्रशासन करता है। उम्मीद करते दोस्त दोनों में अंतर आप लोग यहाँ पे समझ गए होंगे। अब हम लोग थोड़ा सा आगे कंटिन्यू करते हैं और अगले यहाँ पे की पॉइंट को समझने का दोस्त यहाँ पे प्रयास करते हैं। बेहद इंपॉर्टेंट पॉइंट समझने हम लोग जा रहे हैं कि प्रशासन यानी एडमिनिस्ट्रेशन में पॉलिटिक्स में क्या अंतर होता है, राजनीति में क्या अंतर होता है। अच्छा, पॉलिटिक्स को यहां पे मैं ब्रैकेट में सरकार क्यों लिखा हूं, ध्यान से मेरी दोस्त यहां पे बात को समझिएगा, इसको अगर बड़े व्यापक वे में समझे ना तो पॉलिटिक्स का कार्य क्या होता है, यानी राजनीति का कार्य क्या होता है, अपने आप को गवर्नमेंट में बना के रखना, अपने आप को सरकार के रूप में स्थापित करना ही पॉलिटिक्स का, राजनीति का मुख्य उद्देश्य होता है। और इसीलिए पॉलिटिक्स को एक तरीके से हम कोष्टक में आपको सरकार दिखा दी, क्योंकि हमें मुख्य रूप से यह दर्शाना है कि प्रशासन और सरकार में क्या अंतर होता है। दोस्त इतना मेरी बात को यहां पे समझिएगा। देखो दोस्त ध्यान से मेरी बात को यहां पे समझिएगा। यहां पे आप सबको पता होगा कि जो गवर्नमेंट यानी जो सरकार की यदि हम लोग बात करें तो जो राज्य के मुद्दे होते हैं, ध्यान से मेरी बात को समझिएगा, जो केंद्र के मुद्दे, बड़े बड़े इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको बताने जा रहे हैं। जो सरकार की यदि कार्य की बात करें तो राज्य के जो मुद्दे होते हैं, जो केंद्र के मुद्दे होते हैं, जो जन समुदाय के मुद्दे होते हैं, जो सामान्य जनता के मुद्दे होते हैं, उनको उठाने का कार्य, उन पे प्लानिंग का कार्य कौन करता है? कहोगे सर हमारी गवर्नमेंट करती है। ठीक है, चलो गवर्नमेंट ने तो बता दिया कि भैया सबको क्या होगा कि एक तरीके से प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत का सबको मकान हम उपलब्ध कराएंगे। ठीक है, ये तो भैया सरकार ने आपको बता दिया, लेकिन वो एक एक व्यक्ति को, जो व्यक्ति सक्षम है उनको न देके, जो व्यक्ति अक्षम है, जिनको एक तरीके से खास जरूरत है, उनको देने का कार्य कौन करेगा, उनको डिफाइन करने का कार्य कौन करेगा, उनको ढूंढने का कार्य कौन करेगा? तो कहोगे मुस्कुराते हुए सर जी प्रशासन करेगा। कहोगे सर अब हम समझ गए कि प्रशासन और सरकार में क्या अंतर है। सरकार राज्य के मुद्दों को उठाती है, उनके लिए प्लानिंग करती है, उनको क्रियान्वित रूप यानी उनको एक तरीके से क्रियान्वित रूप कौन देता है? तो कहोगे सर जी वो प्रशासन देता है। यानी अब एक पॉइंट यहां पे आपको समझने वाली इंपॉर्टेंट है कि प्रशासन किसके अंदर काम करता है, तो कहोगे सर जी वो सरकार के अंतर्गत कार्य करता है, सर वो पॉलिटिक्स के अंतर्गत कार्य करता है। फिर भी दोनों में अंतर होता है, क्योंकि सरकार का कार्य होता है अपने आप को गवर्नमेंट में बना के रखना और प्रशासन का कार्य होता है कि जो जनता के लिए नियम कानून बनाए गए हैं उनको सुचारू रूप से चलाते रहना। उम्मीद करते सर प्रशासन में और सरकार में आप लोग डिफरेंट को समझ गए होंगे। ठीक, आइए इसी के बारे में यहां पे अलेक्जेंडर हैमिल्टन क्या कहते हैं, सरकार का कार्य व्यापक अर्थ में सभी कार्यपालिकाओं से संबंधित होता है जो शासन प्रणाली को करने होते हैं, यानी शासन तंत्र को व्यवस्थापिका, कार्यपालिका, न्यायपालिका से संबंधित कार्यपालिका एक तरीके से क्रियाकलाप करने होते हैं। लेकिन यदि हम लोग प्रशासन की बात करें तो मात्र इनका कार्य क्या होता है, कार्य कार्यपालिका के कार्यों से संबंधित इनका कार्य होता है। यही बात आपके हैमिल्टन कहते हैं कि जो सरकार का कार्य होता है वो व्यापक होता है, यानी वो एक तरीके से जनता की बातों को रखना, अपने आप को गवर्नमेंट में बना के रखना, यानी एक तरीके से जितने भी न्यायपालिका, उसमें व्यवस्थापिका, कार्यपालिका, सभी में कार्य करना ही सरकार यानी गवर्नमेंट का मुख्य कार्य होता है। लेकिन यदि हम प्रशासन की बात करें तो इनका मुख्य रूप से विशेष कहां पे वर्क होता है, तो कार्यपालिका पे इनका आधारित कार्य होता है। यही दोनों में अंतर होता है दोस्त। उम्मीद करते हैं ये बेसिक कॉन्सेप्ट को आप यहां पे समझ गए होंगे। ठीक है, आइए 1970 में वुड्रो विल्सन की एक किताब आई द स्टडी ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन, जिसमें बताया गया कि प्रशासन को विशेष रूप से सरकार के कार्यों के रूप में परिभाषित किया गया है। और भैया ये वुड्रो विल्सन जी की ही कोटेशन यहाँ पे हम कोट किए और आपको ये बताए थे कि प्रशासन किसके अकॉर्डिंग कार्य करता है, सरकार के अकॉर्डिंग कार्य करता है। यही आपके एक तरीके से वुड्रो विल्सन साहब इनकी किताब द स्टडी ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन में कहते हैं कि प्रशासन विशेष रूप से सरकार के कार्यों के रूप में परिभाषित किया गया है। यानी एक तरीके से प्रशासन का कार्य ही होता है कि जो सरकार के कार्य होते हैं कार्यपालिका वाले, उनको क्रियान्वयन रूप देना, उनको कार्यान्वित रूप देना ही आपका प्रशासन एडमिनिस्ट्रेशन का कार्य होता है। दोस्त उम्मीद करते हैं इस पूरे कॉन्सेप्ट को आप समझे होंगे, ठीक है। इसके बाद यहीं पे एक तरीके से फ्रैंक गुडनो क्या कहते हैं, प्रशासन तथा पॉलिटिक्स को अलग अलग कार्य माना जाता है। पॉलिटिक्स का अर्थ सरकार के उन कार्यों से है जो एक तरीके जो राज्य की इच्छा अभिव्यक्त करने और नीतियों का निर्धारण करने से संबंधित है। यानी राज्य की इच्छा मतलब जो राज्य के मुद्दे हैं, क्या कहोगे सर, जो राज्य के मुद्दे हैं, जो राज्य के मुद्दे हैं, जो राज्य के इशू हैं, उनको उठाने का कार्य पॉलिटिक्स करती है या फिर गवर्नमेंट करती है। और भैया इनको क्रियान्वित रूप कौन देता है, तो कहोगे सर जी वो प्रशासन देता है। यही एक तरीके से दोनों में अंतर है। उम्मीद करते हैं आप एक तरीके से एडमिनिस्ट्रेशन को और यहाँ पे गवर्नमेंट यानी पॉलिटिक्स यानी सरकार को आप लोग यहाँ पे समझ गए होंगे। इनके मुख्य रूप से कार्य बिल्कुल टू द आपके सिलेबस हम चल रहे हैं, जितना पॉइंट आपको पढ़ाना का है उतने पॉइंटों को पढ़ाएंगे और बेहतर स्कोर आप गेन करेंगे। बस बिलीव के साथ दोस्त पढ़ते रहिए, एक एक कॉन्सेप्ट आपका हम क्लियर करने का पूरा पूरा प्रयास करेंगे। अच्छा, एक अगले पॉइंट को आपको आज की क्लास में आपको पढ़ना है कि प्रशासन कला अथवा विज्ञान है। ध्यान से मेरी बात को समझिएगा। अधिकतर एक तरीके जितना भी शिक्षाविद हुए, जितना एक तरीके शिक्षाविद हुए, उनमें एक हमेशा कॉन्फ्लिक्ट, एक द्वंद्व चलता रहा है कि भैया प्रशासन को हम कला माने अथवा विज्ञान माने। और हम आपके फीडबैक का भी इंतजार करेंगे कमेंट सेक्शन में। आप कमेंट करिए कि प्रशासन कला है या फिर प्रशासन एक साइंस है, ठीक है। कहोगे सर आप बताइए क्या है, तो ध्यान से मेरी बात को समझिएगा, हम लास्ट में बताएंगे, पहले आप बताइए कि प्रशासन कला है अथवा विज्ञान है, ठीक है। चलो सोच समझ के बताइएगा। अब हम यहाँ पे क्लास कंटिन्यू करते हैं और बताते हैं कि प्रशासन एक कला है। दोस्त मेरी बात को बहुत ध्यान से मेरी बात को समझिएगा। जो लोग प्रशासन एक कला के विचारधारा को मानने वाले हैं, इसको दो रूप में बांटते हैं। एक तो ये मानते हैं कि जो प्रशासनिक अधिकारी होते हैं या फिर जो प्रशासक होते हैं, जो प्रशासन के कार्य में संलिप्त होते हैं, वो जन्मजात होते हैं, ठीक है। ध्यान से मेरी बात को समझिएगा, अभी आप शायद असहमत भी होंगे पर हम प्रूफ कर देंगे, ठीक है। और एक पॉइंट यहां पे समझिएगा, और कुछ लोग जो एक तरीके जन्मजात को ना मान के कुछ लोग मानते इसको अर्जित किया जाता है। ध्यान से मेरी बात को आप लोग समझिएगा। देखो प्रशासन एक कला मतलब ये कहने का मतलब है, इस विचारधारा के अनुसार अन्य कलाओं की तरह प्रशासन भी एक कला है। कहने का मतलब है दूसरों से अपनी बात को मनवाना, ठीक है। दूसरों को एक तरीके से आप अपनी विचारधारा को ऐसे प्रकट करना कि दूसरे लोग उसको ये कहने लगे हाँ हाँ ठीक है, बहुत अच्छी बात है, यानी ये हमारी ही विचारधारा। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे दोस्त मैं आपको सिर्फ बताने का प्रयास करूंगा, मान लीजिए, ठीक है, देखो कला की बात करें, प्रशासन कला क्यों है, मैं आपको एग्जाम्पल देकर समझाऊंगा, कभी नहीं भूलेंगे, समझिए। जैसे मान लीजिए आप किसी विद्यालय में जा रहे हैं पढ़ाने के लिए, ठीक है, जैसे B.Ed कर लिया आप, चाहे एक तरीके से कॉलेज तो आपको पकड़ना ही है, आप कोई न कोई कॉलेज कोई न कोई विद्यालय तो आप पढ़ाएंगे, ठीक है। सबसे पहले मान लीजिए आज आपको एक चैप्टर पढ़ाना है, वो है प्रकाश का चैप्टर, ठीक है, प्रकाश का चैप्टर, ठीक है, चलो बहुत अच्छी बात है। अब देखो डायरेक्ट अपने क्लास में आप जा रहे हो, अध्यापक भी एक प्रशासक ही होता है या अध्यापक भी एक प्रशासन का कार्य ही करता है। ये बताइए अगर विद्यालय में आप गए और अपने बच्चों को बिना उनका मूड को जाने, बिना उनकी इच्छा को जाने, आप सिर्फ इतना कह दिए देखो बच्चों आज हम लोग पढ़ाएंगे आपको प्रकाश, देखो बाबू आप कॉपी खोल लो पढ़ाएंगे प्रकाश, उसमें से अगर 10 बालक हैं तो ऐसा जरूर संभव है कि 8 बालक प्रकाश पढ़ने के लिए रेडी हो जाएं और 2 बालक जो है भैया वो प्रकाश पढ़ने के लिए रेडी ना हो। वो कहेंगे सर हमारा मूड नहीं है, भले आपसे कहें ना, लेकिन वो नहीं पढ़ेंगे। लेकिन यदि आप क्लास में गए, क्वेश्चन का तरीका आप बदल दिए और ये पूछे कि देखो बच्चों क्या आज हम लोग प्रकाश वाला चैप्टर पढ़ें, तो कुछ बच्चे कहेंगे यस, कुछ बच्चे कहेंगे नो। फिर आप उसी क्लास में ये कहिए देखो बाबू यदि आप प्रकाश को पढ़ लोगे तो आपको ये पता चल जाएगा कि हम प्रकाश को छू क्यों नहीं पाते। प्रकाश एक ऐसी वस्तु जिसके माध्यम से हम वस्तुओं को देखने का प्रयास करते हैं, प्रकाश स्वयं में दिखाई नहीं देता। उनके अंदर आप इंटरेस्ट जगा दिए तो जो दो बालक थे वो खुद ही कह देंगे हाँ सर जी आज हम लोग प्रकाश को पढ़ेंगे और हम ये जरूर जानने का प्रयास करेंगे कि प्रकाश हमें दिखाई क्यों नहीं देता, क्यों प्रकाश के माध्यम से ही हमें वस्तुएं दिखाई देती हैं। बस इतना हम आपको बताने का प्रयास कर रहे हैं कि जो एडमिनिस्ट्रेशन है, जो आपका प्रशासक है, वो एक प्रकार की कला होती है। आपको किससे अपना कैसे काम निकलवाना है ये प्रशासक को बखूबी आना चाहिए, तभी उसके कर्मचारी उसके साथ जुड़े रहेंगे। यही इसीलिए जो प्रशासक को कला मानने वाले हैं इसी विचारधारा को मानते हैं कि भैया आप एक तरीके से प्रशासक जन्मजात होते हैं और कुछ लोग अर्जित मानते हैं। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे कुछ लोग ये कहते हैं कि जो लोग प्रशासन का कार्य करते हैं, जो लोग कोई इंस्टीट्यूट वगैरह चलाते हैं, उनमें जन्मजाति कुछ लक्षण देखने को मिल जाते हैं, उनमें कुछ ऐसे गुण, नेतृत्व के, लीडरशिप के कुछ ऐसे गुण देखने को मिल जाते हैं जो आप सामान्य से कह सकते हो कि भैया ये आगे चल के प्रशासन का कार्य ही करेंगे। लेकिन इस विचारधारा को कुछ लोग कट करते हैं और ये कहते हैं कि देखो भैया जन्मजात ही सब कुछ मैटर नहीं करता, इसको अर्जित भी किया जाता है। जैसे एग्जाम्पल के तौर पर अभी वर्तमान के हम नरेंद्र मोदी जी को ले लेते हैं या फिर माननीय माननीय आदित्यनाथ योगी जी को दे लेते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे हम अपने वर्तमान प्रधानमंत्री जी मोदी की बात यहां पे करें तो बताइए भैया इनके इनके या तो कोई भी इनके पेरेंट्स में से क्या कोई भी एक तरीके से कि हमारे पॉलिटिक्स में था, राजनीति में था? नहीं था। इन्होंने अपने काबिलियत पे, अपनी एक तरीके से समझदारी सूझबूझ पे ही गवर्नमेंट में आए हैं और फिलहाल एक तरीके से सत्ता में बने हुए हैं। बस एक एग्जाम्पल दे रहा, फिलहाल हमारा कोई पॉलिटिक्स से संबंध नहीं है, पर हम आपको बस एक ओपिनियन अपना दे रहे हैं आपको समझाने के लिए। तो आप ये बताइए कि प्रशासन का कार्य मोदी जी जन्मजात है या फिर अर्जित है? तुरंत कहोगे सर जी उन्होंने अर्जन किया। और एक सामान्य सी बात बस ये समझिए, एक गरीब का लड़का आज इतने सर्वोच्च पद पे बैठा है, तो इसका मतलब यही ना है भैया कि वो जितनी भी एक तरीके से कि सारी बाधाओं को तोड़ते हुए अर्जित तो किया है ना प्रशासन का कार्य। अच्छा, कुछ लोग को एक गुण थोड़ा बहुत जन्मजात, जैसे जैसे हम कहते हैं इंदिरा गांधी जी, ठीक है, उनमें कुछ एक तरीके जन्मजात गुण भी थे, उनके पिताजी के साथ साथ उनमें एक तरीके से कुछ गुण मिले और वो भी भारत की प्रधानमंत्री बनी। इस प्रकार की चीजें होती हैं। तो जो जन्मजात को मानते हैं वो कहते हैं प्रशासन जन्मजात होता है, कुछ ना कुछ गुण दिखाई दे देते हैं। और वर्तमान समय में प्रशासन एक कला के रूप में जो एक्सेप्ट करते हैं वो अर्जित वाले विचारधारा को एडेप्ट करते हैं कि प्रशासन कला है लेकिन इसे हम अर्जित कर सकते हैं, इसे और हम बेहतर कर सकते हैं। दोस्त इतना आप लोग इसको आप लोग अच्छे समझ लीजिएगा। आप कहोगे सर अपना ओपिनियन दीजिए आप कि आप प्रशासन कला में जन्मजात मानते या फिर अर्जित मानते। दोस्त तो हम बिल्कुल तटस्थ होकर हम दोनों को मानते हैं कि देखो जो प्रशासन का कार्य करता है कुछ ना कुछ जन्मजात लक्षण भी दिखाई दे देते हैं, और उसको बाद देखो जन्मजात को हम यहाँ पे दस परसेंट और अर्जित को नब्बे परसेंट यहाँ पे हम परसेंटेज में बांट दें तो टोटल सौ परसेंट हो गया। इस हिसाब से प्रशासन एक कला है। अब उम्मीद करते आप इतना चर्चा करने के बाद अब आप समझ गए होंगे, इतना एग्जाम्पल देने के बाद आप समझ गए होंगे कि प्रशासन कला है तो क्यों कला है। इस प्रकार से उम्मीद करते दोस्त आप लोग यहां पे समझ गए होंगे, ठीक है। अब हम लोग यहां पे बात करेंगे प्रशासक एक विज्ञान है। दोस्त ध्यान से मेरी बात को समझिएगा, जो प्रशासन को विज्ञान की विचारधारा एक्सेप्ट करते हैं वो लोग कहते हैं कि प्रशासन प्रशासन को जो लोग विज्ञान कहते हैं वे इसे टेक्नोलॉजी मानते हैं। अच्छा एक बात बताइए, अगर मान लीजिए आप जनता की समस्या, जनता को किसी प्रॉब्लम को सॉल्व करना चाहते हैं, तो मान लीजिए जनता में आप ये चाहते हैं कि सबको एक एक हम घर प्रोवाइड करा दें, सबको एक एक हम मकान प्रोवाइड कर दें, तो बताइए तो सबसे पहले आपका गुण क्या होना चाहिए? तो कहोगे सर जी सबसे पहले हम उनका एक तरीके एक तरीके से सभी सभी की जनगणना करेंगे कि किसी गांव में, मान लीजिए किसी गांव में आपको घर प्रोवाइड करना है तो सबसे पहले ये देखेंगे कि गांव में कितने लोग हैं, ठीक है, और उसके बाद हम लोग ये देखेंगे कि उस गांव में कितने लोगों के पास पक्के मकान है, ईंट के मकान है, और कितने लोगों के पास यानी कि एक तरीके से मिट्टी की दीवारों वाला मकान है, ठीक है, जिसे गांव में खपड़ैला वगैरह बोलते हैं, ठीक है, खपड़े का गांव बोलते हैं, ठीक है, मड़ई बोलते हैं, इस प्रकार से समझ लीजिएगा, ठीक है। और यही समझ रहे हैं सभी अपने भाई बहन है, सारी चीजों को आप समझने वाले हैं, कोई यहाँ पे न्यूयॉर्क वगैरह से नहीं आया है, हम और आप यही अपने आस ही पास पले बड़े हैं। तो बस इतना समझिए कि किसी के पास मान लीजिए मड़ई का घर है, किसी के पास मान लीजिए एक तरीके से खपड़े का घर है, और किसी के पास ईंट का घर है। तो सबसे पहले आप क्या करोगे, उनमें अंतर तो प्राप्त करोगे ना। जिसके पास ईंट का घर है उसे अपने लिस्ट से आप कट करोगे, और जिसके पास रहने का एक तरीके से सर पे मकान ही नहीं पक्का, सबसे पहले उन्हें आप सुनिश्चित करोगे और उन्हें आप मकान को देने का कार्य करोगे। इसीलिए प्रशासन क्या होता है, एक विज्ञान होता है, क्योंकि आप एक स्ट्रेटजी, एक रणनीति बना के चलते हो, आप उनमें मूल्यांकन करते हो, उनमें असेसमेंट करते हो सारी चीजों को जानने का प्रयास करते हो। तो उम्मीद करते हैं इस दोनों कॉन्सेप्ट को आप लोग यहाँ पे समझ गए होंगे। उनकी धारणा है कि प्रशासनिक समस्याओं को सुलझाने के लिए प्रशासनिक सिद्धांतों का प्रयोग किया जाता है। जैसे सबसे पहले आप प्लानिंग करोगे, नियोजन करोगे, उसके बाद मूल्यांकन करोगे, ठीक है। इस प्रकार से जितने भी प्रशासनिक सिद्धांत है उनको आप फॉलो करते हुए आगे बढ़ोगे। तो ये पूरा कॉन्सेप्ट रहा दोस्त, प्रशासन कला है अथवा प्रशासन विज्ञान है। अब कहोगे सर जी आप निष्कर्ष पे चलिए और ये बताइए हमें कि आप क्या मानते हैं, प्रशासन विज्ञान है अथवा कला है। दोस्त ध्यान से मेरी बात को समझिएगा, एज ए टीचर हम यही आपको कहेंगे कि जब भी एग्जाम में लिखेगा तो नोट करके लिख दीजिएगा कि प्रशासन एक तरीके से कला भी है और साथ में प्रशासन विज्ञान के स्वरूप को भी अपनाए हुए है और अच्छी गुणवत्तापूर्ण प्रशासन को संचालित करने के लिए उसमें कला और उसको विज्ञान का दोनों का होना इंपॉर्टेंट है, क्योंकि कहते हैं अच्छा लीडरशिप वही है जो लोगों की बातों को समझे और भैया बातों को समझ के रणनीति के हिसाब से चले, उसी को अच्छा हम क्या बोलेंगे, कहोगे सर जी उसी को आप अच्छा प्रशासक बोलोगे और यही प्रशासक अच्छा प्रशासन का कार्य करेगा। उम्मीद करते हैं दोनों पॉइंट को आप लोग यहाँ पे समझोगे, ठीक है। अब देखो नोट पॉइंट यहाँ पे साफ साफ लिख दिए हैं कि प्रशासन में दोनों का ही समावेश होता है, यानी प्रशासन विज्ञान भी है, प्रशासन एक प्रकार की कला भी है। प्रशासन के निरंतर जटिल हो, जटिल होते जाने के कारण आज प्रशासनिक तकनीकों के प्रशिक्षण की उपेक्षा नहीं की जा सकती। यानी हम ये कह सकते हैं कि प्रशासन को वैज्ञानिक स्वरूप को हम अस्वीकार नहीं कर सकते, सिर्फ ये नहीं कह सकते कि प्रशासन अच्छे कला द्वारा ही निर्धारित किया जा सकता, नहीं, प्रशासन में विज्ञान और कला दोनों का समान महत्व है। उम्मीद करते दोस्त पूरे कॉन्सेप्ट को आप यहाँ पे अच्छे से समझोगे, ठीक है। आइए अब हम लोग आगे चलेंगे और अब यहां से क्लास आपकी शुरुआत हो रही है कि शैक्षिक प्रशासन क्या होता है, एजुकेशनल एडमिनिस्ट्रेशन क्या होता है। एक बार आप यहां पे यस कर दीजिए कि हाँ सर जी अब हम ये समझ गए हैं, प्रशासन के मुख्य रूप से अर्थ को समझ गए हैं कि प्रशासन का मुख्य अर्थ क्या होता है। एक बार हम आपका यस चाहेंगे और यस कर दीजिए, फिर हम कंटिन्यू करते हैं कि सर हम प्रशासन को बिल्कुल समझ गए हैं, एडमिनिस्ट्रेशन को समझ गए कि लैटिन भाषा के किस शब्द से इसकी उत्पत्ति हुई है, साइंस है या फिर कला है, उसके बाद पॉलिटिक्स में प्रशासन में क्या अंतर होता है। एक बार यस करिए फिर हम कंटिन्यू करते हैं, ठीक है। चलिए एक बार आप यस करिए दोस्त, फिर हम लोग कंटिन्यू करते हैं और समझते हैं अगले पॉइंट को। अब हम लोग समझने का प्रयास करेंगे कि शैक्षिक प्रशासन होता क्या है। देखिए B.Ed के लिए बड़े ही डेप्थ में चीजें चल रहे हैं और आप सबको पता सिलेबस आपका न्यू है, तो अच्छे से थम के चीजों को पढ़ लीजिए। बावन हजार रुपए लगाएं तो एक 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 चीज को निचोड़ लीजिए और बेहतर से बेहतर स्कोर करिए, मम्मी पापा का नाम रोशन करिए, ठीक है। आइए एजुकेशनल एडमिनिस्ट्रेशन की बात करेंगे तो ध्यान से मेरी बात को समझिएगा। सबसे पहले इसे बिल्कुल हम आसान भाषा में समझाने का प्रयास करेंगे, तब आप इसे समझ जाएंगे, ठीक है। ध्यान से मेरी बात को समझिएगा। तो कह सकते हैं कि शैक्षिक प्रशासन क्या होता है, तो कह सकते हैं शिक्षा संबंधी क्या करना, तो कहोगे सर जी शिक्षा संबंधी योजना बनाना। अगर कहीं नोट करें तो नोट डाउन कर लीजिएगा, शिक्षा संबंधी योजना बनाना। उसके बाद ये तरी, उसके बाद अगले पॉइंट है शिक्षा की व्यवस्था करना, ठीक है, शिक्षा की व्यवस्था करना, शिक्षा की प्लानिंग करना, और शिक्षा में कितनी प्राप्ति हुई है, बालक को कितना हमने पढ़ाया, बालक ने कितना अचीव किया, उन सब का क्या करना, तो कहोगे सर जी एक यहाँ पे आ गया असेसमेंट फॉर लर्निंग वाला मूल्यांकन करना, ठीक है। सबसे पहले प्लानिंग करना, उसके बाद आप व्यवस्था करना, उसके बाद इवेल्युएशन करना, मूल्यांकन करना ही शैक्षिक प्रशासन का मुख्य अर्थ होता सर, मुख्य उद्देश्य होता। उम्मीद करते इस कॉन्सेप्ट को समझ गए होंगे। अब आइए हम लोग आगे बढ़ते हैं और यहाँ पे समझते हैं। देखो सामान्य प्रशासन या लोक प्रशासन का एक अंग है, परंतु शिक्षा प्रशासन अन्य प्रशासनों की अपेक्षा मानव मूल्यों को प्राप्त करने का दायित्व वहन करता है। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे हम ये समझते हैं, अगर देखो लोक प्रशासन की दोस्त हम लोग यहाँ पे बात करें तो लोक प्रशासन में हम क्या करते हैं, जनता के मुद्दों को उठाते हैं और उनको सॉल्व कर देते हैं। यानी जैसे मान लीजिए अगर मकान, अगर शहर में मकान का आवंटन हुआ, गांव में मकान का आवंटन हुआ है, तो हम कोई आपके पास आया और ये कहे सर हमें मकान नहीं मिला, तो आप क्या करोगे, लोक प्रशासन के माध्यम से आप जनता की सेवा करते हुए उसको मकान दिलाओगे, क्यों नहीं मिला उस, उस, उस रीजन को जानोगे। लेकिन यही यदि हम शैक्षिक प्रशासन की बात करें तो आप ये जानेंगे जो मानव मूल्य है, मानव मूल्य जो मानव की संस्कृति है, जो मानव का कल्चर, जो मानव का सिविलाइजेशन, जो सभ्यता है, उसको सुचारू रूप से चलाने का कार्य करेंगे। और ये कार्य कौन करता है, आपका शैक्षिक प्रशासन करता है। सभी लोगों में मानवता का गुण डेवलप करने का कार्य कौन करता है, शैक्षिक प्रशासन करता है। तो इसी प्रकार से लोक प्रशासन से ही शैक्षिक प्रशासन एक तरीके से डिफरेंट हो जाता है, क्योंकि लोक प्रशासन क्या होता है, ये जनता की समस्याओं को सुनता है, और जो आपका शैक्षिक प्रशासन होता है ये मानव मूल्यों की बात करता है, जो समाज में आप परिवर्तन चाहते हो उसकी बात करता है आपका कौन, तो कहोगे सर एजुकेशनल एडमिनिस्ट्रेशन करता है। उम्मीद करते इस कॉन्सेप्ट को आप समझ गए होंगे, ठीक है। आइए, यह प्रशासन यानी जो शैक्षिक प्रशासन है विद्यालयों के माध्यम से इन आदर्शों एवं मूल्यों को प्राप्त करने में सफल होता है। इस कारण यह लोक प्रशासन या अन्य प्रशासनों के कार्य एवं उद्देश्य के आधार पर भिन्न होता है। यानी ये मानव मूल्यों की बात करता है, ये समाज में उत्थान की बात करता है, ये जो समाज में आप परिवर्तन चाहते हो उन परिवर्तन को सुनिश्चित करने का कार्य कौन करता है, तो कहोगे सर जी शैक्षिक प्रशासन करता है, सर एजुकेशनल एडमिनिस्ट्रेशन करता है। उम्मीद करते इस कॉन्सेप्ट को दोस्त आप लोग यहाँ पे समझ गए होंगे, ठीक है। आइए, अच्छा इसी के बारे में शैक्षिक प्रशासन के बारे में यहाँ पे कहते हैं ग्राहम बेलफोर क्या कहते हैं, शिक्षा प्रशासन उपयुक्त बालकों को उपयुक्त शिक्षकों द्वारा समुचित शिक्षा प्रदान करने के योग्य बनाना ही, जिससे वे उपलब्ध उपलब्ध आर्थिक साधनों का उपयोग करके अपनी प्रशिक्षण से सर्वोत्तम को एक तरीके से प्राप्त करने में समर्थ हो सके। यानी शिक्षा प्रशासन का मुख्य अर्थ ही भैया आपके यहाँ पे ग्राहम साहब बिल्कुल डिफाइन कर देते हैं कि शिक्षा प्रशासन सही बालकों का चयन करता है और सही बालकों को चयन करने के बाद उन बालकों को सही शिक्षक प्रोवाइड करता है और सही एक तरीके से शिक्षा प्रोवाइड करता है। कौन? आपका शिक्षा प्रशासन। ये कहते हैं आपके कि ग्राम बेलफोर साहब, इसको आप लोग अच्छे से समझ लीजिएगा शिक्षा प्रशासन में, ठीक है। आइए इसी के बारे में इंसाइक्लोपीडिया ऑफ एजुकेशन रिसर्च क्या कहती है, यानी एक तरीके शिक्षा अनुसंधान विश्वकोश इसके बारे में क्या कहता है कि शिक्षा प्रशासन एक ऐसी प्रक्रिया है जिसके द्वारा संबंधित व्यक्तियों के प्रयास का समन्वय तथा उचित सामग्री का उपयोग इस प्रकार किया जाता है जिससे मानवीय गुणों का समुचित विकास हो। ध्यान से मेरी बात को समझिएगा, ये यूनिवर्सल डेवलपमेंट पे जोर देते हैं, ये सार्वभौमिक विकास पे जोर देते हैं। कौन? तो शिक्षा प्रशासन। अच्छा कहोगे सर थोड़ा डेप्थ में चलिए, अभी अब बहुत कंफ्यूज हो रहा है, ध्यान से मेरी बात को समझिएगा। आइए अब थोड़ा सा अभी हम यहाँ पे आपको एक एक की वर्ड बता देंगे, अपने आप शिक्षा प्रशासन समझ जाओगे। अच्छा दोस्त, मैं आपको हमेशा एक चीज बताते आ रहा हूं, शायद इसके पहले आपको ना बताऊं लेकिन यहाँ पे बता दूं। अगर हम आपसे ये पूछें कि चलो बाबू ये बताओ कि शिक्षा का उद्देश्य क्या होता है, वैसे मैं इंक्लूसिव एजुकेशन में आपको पढ़ाऊंगा पर यहां भी बता देता हूं कि मैं आपसे पूछूं दोस्त ये बताओ कि शिक्षा का उद्देश्य क्या होता है, तो कहोगे सर जी देखो, अगर कहोगे सर जी ईमानदारी से बताएं तो जो समाज का उद्देश्य होता है सर, वही जो समाज का उद्देश्य होता है सर, वही वही हमारे शिक्षा का उद्देश्य हो जाता। तो एक बात बताओ दोस्त, जब जो समाज का उद्देश्य है वही शिक्षा का उद्देश्य होता है, यानी समाज अगर चाहता है कि जो अच्छे नागरिकों का डेवलपमेंट हो तो एजुकेशन अच्छे नागरिकों का डेवलपमेंट करेगी। अगर यही आप एक तरीके से किसी तालिबान ग्रुप को ज्वाइन कर रहे हो या फिर कोई एक तरीके से आतंकी संगठन की बात करेंगे तो वहां की शिक्षा अलग हो जाती है। उसी प्रकार जो समाज का उद्देश्य है दोस्त वही शिक्षा का उद्देश्य हो। तो ये बताओ अगर आपका जो शिक्षा का उद्देश्य यानी समाज का उद्देश्य, तो शैक्षिक प्रशासन में हम किसकी बात करेंगे? तो जो समाज में आप परिवर्तन चाहते हो उसी को टोटल मैनेज करने का कार्य कौन करेगा? आपका शिक्षा प्रशासन करेगा। यानी जो मानवीय गुणों का आप डेवलप करने का प्रयास करते हो तो मानवीय गुण कितने पॉइंट तक डेवलप हो गए हैं, कहां तक डेवलप हुए, कहां तक नहीं हुए हैं, इन सबको नियंत्रित, इन सबको केंद्रित करने का कार्य कौन करेगा? शिक्षा प्रशासन करने का कार्य करता है। उम्मीद करते ये आपका इंसाइक्लोपीडिया वाली डेफिनेशन आप समझ गए होंगे, ठीक है। आइए यहां पे एक लास्ट डेफिनेशन समझ लीजिए, इंपॉर्टेंट यहां पे है कि शिक्षा प्रशासन में शिक्षण तथा सीखने की प्रक्रिया संबंधित लक्ष्यों नीतियों के विकास को प्रोत्साहित करने वाली सुविधाएं निहित होती हैं। यानी क्रैमवेल की सबसे इंपॉर्टेंट डेफिनेशन यहाँ पे हो जाती है। कहीं कहीं कैमवेल देखने को मिल जाता है, कहीं कहीं क्रैमवेल देखने को मिलता है, इसमें आप लोग कंफ्यूज मत होइएगा, ठीक है, इनके नाम में। तो यहाँ पे समझिए जो आपके क्रैमवेल भी क्या कहते हैं कि शिक्षा प्रशासन का मुख्य कार्य ही क्या होता है, तो शिक्षण यानी जो आपका टीचिंग, जो आपके लर्निंग है, इन सबके प्रोसेस से संबंधित लक्ष्यों, इनकी नीतियां, नीतियों को आप पॉलिसी कहते हो, इनके पॉलिसी के डेवलपमेंट को प्रोत्साहित करना, यानी शिक्षा अच्छे से अच्छा टीचिंग मटेरियल प्रोवाइड करना, बालकों को सीखने के लिए प्रोत्साहित करना ही शिक्षा प्रशासन का मुख्य कार्य होता है। उम्मीद करते हैं आप क्रैमवेल के डेफिनेशन को भी दोस्त यहाँ पे समझे होंगे। अब आप जितना ऊपर चीजें समझे हैं शिक्षा प्रशासन से संबंधित, अब हम लोग कुछ निष्कर्ष पॉइंटों की यहाँ पे बात कर लेंगे ताकि आपका पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट यहाँ पे क्लियर हो जाए। शिक्षा प्रशासन एक साथ मिलकर कार्य करने के लिए समस्त साधनों और प्रयासों को क्रियाशील बनाता है।
एक साथ मिलकर जैसे हम कह सकते हैं यहाँ पे शिक्षण, यहाँ पे सीखना, ठीक है, यहाँ पे एक तरीके से सीखना, सभी को एक साथ मिलाकर क्रियान्वयन करने पे जोर कौन देता है? शिक्षा प्रशासन जोर देता है। यानी एक तरीके से ये इंटीग्रेटेड रूप में कार्य करने पे जोर देता है आपका कौन? तो कहोगे सर जी शिक्षा प्रशासन देता है। ये इंपॉर्टेंट है। शिक्षा प्रशासन शिक्षा के उद्देश्यों की प्राप्ति में सहायता प्रदान करता है। ये अगला निष्कर्ष पॉइंट समझ लीजिएगा। शिक्षा प्रशासन व्यक्ति व्यक्तियों तथा समाज की प्रगति में सहायक होता है। शिक्षा प्रशासन विभिन्न प्रकार के कार्यकर्ताओं, शिक्षक, छात्राओं, अभिभावकों यानी जो पेरेंट्स है, जनता, उनके प्रयासों के समन्वय से संबंधित होता है। यानी जो शिक्षा प्रशासन है वो सभी के विचारों को अडॉप्ट करता है, सभी के विचारों को महत्व देता है और शिक्षा की प्रक्रिया को संपूर्ण रूप से संचालित करने में आपकी मदद करता है। यही शैक्षिक प्रशासन का मुख्य कार्य होता है दोस्त। उम्मीद करते पूरे कॉन्सेप्ट को आप यहाँ पे समझ गए होंगे, ठीक है। आइए अब हम लोग आगे चलेंगे। अभी लास्ट में मैं आपको पूरा का पूरा निचोड़ भी बताऊंगा, पहले समझिए अगले पॉइंट को। शैक्षिक प्रशासन के स्वरूप की हम लोग बात करेंगे। अब यहां से थोड़ा सा समझने वाली पॉइंट है, यानी नेचर ऑफ एजुकेशनल एडमिनिस्ट्रेशन की बात करेंगे। ध्यान से मेरी बात को यहाँ पे आप लोग समझिएगा। देखो, शिक्षा प्रशासन का प्रमुख विषय प्राधिकरण या सत्ता, जिसे हम क्या कह सकते हैं, अथॉरिटी भी कह सकते हैं, ठीक है। अथॉरिटी या अधिकार इसे हम लोग कहें तो आपको कंफ्यूज ना होंगे, प्राधिकरण को देख के इसे आप अधिकार कह सकते हैं। शिक्षा प्रशासन का प्रमुख विषय ही होता है अधिकार या फिर नियंत्रण माना जाता है। इसका प्रमुख विषय अधिकार या नियंत्रण माना जाता है। और सबसे पहले यदि हम प्राधिकरण की बात करें या फिर अधिकार की बात यहाँ पे करें, ठीक है, यहाँ पे अधिकार की या फिर यहाँ पे अथॉरिटी की बात करें तो अथॉरिटी उस शक्ति को दर्शाता है जो कार्यकर्ताओं को कार्यकर्ताओं में कार्य का विभाजन करती है और कार्य के लिए उन्हें उत्तरदायित्व बनाती है। जैसे हम कहने का मतलब है हर चीज के लिए एक अथॉरिटी तो होती है ना, तो अथॉरिटी आपका क्या करती है, तो कार्यों का विभाजन की कार्य करती है। यानी विद्यालय में, जैसे विद्यालय है तो कौन लोग क्लास टीचर होंगे, कौन उसमें प्रिंसिपल होंगे, ये सब कार्य कौन करता, तो कहोगे सर ये करना, ये सत्ता यानी प्राधिकरण या फिर अथॉरिटी का ये कार्य होता है। आप यानी शैक्षिक प्रशासन के स्वरूप में इसमें सबसे इंपॉर्टेंट आपका प्राधिकरण है जो ये बताता किस व्यक्ति को कौन सा कार्य करना है। उसके बाद यहाँ पे कंट्रोल यानी नियंत्रण जो है, नियंत्रण वह प्रणाली है जिसके द्वारा शक्तियों का प्रयोग किया जाता है, परंतु ये दोनों तत्व यानी जो आपका प्राधिकरण है, जो आपका नियंत्रण यानी जो आपका अथॉरिटी और जो नियंत्रण है, दोनों मिलकर ही प्रशासन की गुणवत्ता का निर्णय करते हैं। अच्छा एक बात बताइए, यदि किसी भी प्रशासन में, यहाँ पे शैक्षिक प्रशासन को ना समझ के सिर्फ प्रशासन में समझिए, अगर उसमें नियंत्रण ना हो, उसमें कोई अथॉरिटी ना हो, तो प्रशासन का कोई अर्थ रह जाएगा? कहोगे सर जी नहीं रह जाएगा। तो शैक्षिक प्रशासन में भी प्राधिकरण और नियंत्रण दोनों का इंपॉर्टेंट रोल होता, ठीक है। आइए अब इसी को आगे बढ़ाते हुए हम लोग ये समझेंगे कि प्रशासन में यानी प्रशासन में प्राधिकरण या फिर अथॉरिटी और नियंत्रण के स्वरूप के कौन-कौन से पक्ष होते हैं। सबसे पहले केंद्रीकरण या विकेंद्रीकरण यानी सेंट्रलाइजेशन या फिर डिसेंट्रलाइजेशन क्या होता है, ध्यान से मेरी बात को समझिएगा। सबसे पहले यदि हम लोग प्राधिकरण और नियंत्रण में केंद्रीकरण की बात हम लोग करें तो दोस्त ध्यान से मेरी बात को समझिएगा, यह प्रशासन का वह स्वरूप है जिसमें सत्ता या शक्ति एक केंद्रीय साधन में निहित होती है। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे हम कह सकते हैं विद्यालय में जो आपके प्रिंसिपल होते हैं उन्हें आप केंद्रीकरण कह सकते हो, उन्हें आप सेंट्रलाइजेशन कह सकते हो। उन्हीं के यहाँ से ही आपकी फाइलें आगे प्रेषित की जाती हैं, वही क्लास के टीचर को डिफाइन करते हैं, वही एक तरीके से शिक्षक को बताते हैं कि आपको कौन से क्लास में जाना है, कहाँ जाना है। इस प्रकार के प्रिंसिपल का कार्य जो होता है वो केंद्रीकरण को दर्शाता है। और उसी प्रकार प्रशासन में एक विकेंद्रीकरण होता है, यानी यह प्रशासन का वह स्वरूप है जिसमें सत्ता का विकेंद्रीकरण होता है। यह स्वरूप स्थानीय समुदायों को आत्मनिर्णय के सिद्धांत पर आधारित होता है, यानी इसमें जो भी अध्यापक हैं, जो भी इसमें टीचरगण हैं, जो भी अध्यापिका हैं, वो अपने लेवल पे कोई डिसीजन ले सकते हैं। जबकि केंद्रीकरण में सिर्फ और सिर्फ एक सर्वशक्तिमान जो होता है आपका, यानी जो प्रिंसिपल की बात करते हैं वही कोई निर्णय को ले सकता है। यही केंद्रीकरण और विकेंद्रीकरण में यही अंतर होता है। यानी कह सकते हैं जो आपका विकेंद्रीकरण है इसमें कौन कौन लोग मिल के कार्य करते हैं, तो अभिभावक हो गए, पेरेंट्स हो गए, समुदाय, शिक्षक, तीनों एक तरीके से इसमें समान महत्व दिया जाता है। और केंद्रीकरण में या तो एक तरीके से समुदाय को ही महत्व दिया जाएगा, या पेरेंट्स को ही महत्व दिया जाएगा, या शिक्षक को ही महत्व दिया जाएगा, किसी एक को महत्व दिया जाएगा। तो ये प्रशासन के प्राधिकरण और नियंत्रण का पहला स्वरूप हो गया केंद्रीकरण और विकेंद्रीकरण। इसका दूसरे स्वरूप के दोस्त यहाँ पे आप बात कर लो, इंपॉर्टेंट है, बाह्य और आंतरिक प्रशासन। देखो आपके 50 वर्ड में एग्जाम में दोस्त देखने को भी मिलेगा और हमें अच्छे से पता है क्लास नहीं है तो थोड़ा बहुत अगर कंफ्यूजन हो पर थम के समझ लीजिए, सारी पॉइंटों को समझ जाएंगे। अगर एग्जाम में आपसे क्वेश्चन आएगा, पक्का आएगा कि आंतरिक प्रशासन से आप क्या समझते हो, बाह्य प्रशासन से क्या समझते हो, कहोगे सर जी कुछ पासवर्ड इसका बता दीजिए, उसका कुछ की पॉइंट सर बता दीजिए, हमें हमेशा के लिए याद हो जाए। अच्छा, बाह्य प्रशासन की यदि हम लोग बात करें तो ध्यान से मेरी बात को समझिएगा। जैसे कोई एजेंसी हो गई, जैसे एग्जाम्पल के तौर पे हम लोग यहाँ पे एनसीईआरटी की बात कर ले, ठीक है, यहाँ पे एनसीईआरटी की बात कर ले, यहाँ पे आपका एनसीटीई की बात कर ले, ठीक है, यहाँ पे एनसीटीई की बात कर ले, ठीक है, यहाँ पे यूजीसी की बात कर ले, ये सब बाह्य प्रशासन है जो शिक्षा में पाठ्यक्रम का निर्धारण करे, जो शिक्षा में एक तरीके से पाठ्यक्रम का निर्धारण करे, जो शिक्षा में ये निर्धारण करे कि कब आपका एक्सटर्नल एग्जाम होगा, कब आपका एक तरीके से आपका जो कि सिलेबस कैसे कैसे डिफाइन करना है, यानी जो आपके शिक्षा को बाह्य रूप से कंट्रोल करे उसे हम लोग एक्सटर्नल एडमिनिस्ट्रेशन कहते हैं। बस इस की पॉइंट को आप लोग समझ लीजिएगा। यानी बाह्य प्रशासन क्या होता है, तो वह शिक्षा का बाह्य प्रशासन उस प्रभाव एवं आदेश को संकेत करता है जो उच्च स्तर की शक्ति द्वारा दिए जाते हैं। यानी उच्च स्तर शक्ति मतलब कहने का मतलब है कि भारत में बाह्य प्रशासन का अर्थ है शिक्षा विभाग द्वारा शासकीय नियंत्रण लगाया जाता है। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे हम कह सकते हैं पाठ्य पुस्तकों का निर्माण करना, पाठ्यक्रम निर्धारित करना, खेल के मैदान की व्यवस्था करना और इसके बाद कर्मचारियों को वेतन देना, सेवाओं की दशा करना, सत्र की अवधि कब हो, कितनी होगी, कब सत्र की समाप्ति होगी, ये सब कार्य कौन करता है, तो बाह्य प्रशासन करता है। और आंतरिक प्रशासन, आंतरिक प्रशासन का एग्जाम्पल हम आपको यही देना चाहेंगे, एक विद्यालय को ले लीजिए और एक विद्यालय में आप ये देख लीजिए आपके जो अध्यापक होते हैं वो किसमें आते हैं, जो आपके दोस्त यहाँ पे एक तरीके से अध्यापक होते हैं वो किसके अंतर्गत आते हैं? कहोगे सर जी जो हमारे अध्यापक होते हैं वो आंतरिक प्रशासन के रूप में आते हैं, जो पाठ्यक्रम को क्रियान्वित रूप देते हैं, जो खेल के मैदान में आपको एक तरीके से खेल कूद करवाते हैं, पीटी वगैरह करवाते हैं, वो आंतरिक प्रशासन के रूप में आ जाएंगे। कहोगे अभी थोड़ा सा हम आपको डेप्थ में लेके चलेंगे, एक की पॉइंट और बताएंगे। अगर विद्यालय के लेवल पे कहोगे सर आप बता दिए प्रशासन और बाह्य प्रशासन, देखो दोस्त अगर हम विद्यालय के लेवल पे बताएं तब भी यहां पे भी बाह्य प्रशासन और आंतरिक प्रशासन होता है। जैसे मान लीजिए कोई एक विद्यालय है, तो जो एक तरीके से विद्यालय का सिलेबस होता है, विद्यालय का टाइमिंग होता है दस बजे सबको आना है, जो नहीं आया उसके पैसा कट जाएगा या फिर जो बालक नहीं आया उसको पनिश किया जाएगा। ये सब कार्य कौन करता है? आपका बाह्य प्रशासन करता है। और विद्यालय में जो टीचर सिलेबस को पढ़ाते हैं वो आंतरिक प्रशासन का कार्य करते हैं, इंटरनल एडमिनिस्ट्रेशन की बात करते हैं। और इसी को व्यापक रूप में देखा जाए तो जो एनसीईआरटी का कार्य होता है सिलेबस का डिजाइन करना, जो ये जो एक तरीके से स्टेट स्टेट गवर्नमेंट जो सिलेबस का डिजाइन करती है वो सब बाह्य प्रशासन के अंतर्गत आते हैं। और जो विद्यालय का कार्य होता है वो आंतरिक प्रशासन के अंतर्गत आता है। उम्मीद करते हैं ये बाह्य प्रशासन और आंतरिक प्रशासन को आप लोग यहाँ पे समझ गए होंगे। यानी आंतरिक प्रशासन या इंटरनल एडमिनिस्ट्रेशन की बात करें तो आंतरिक प्रशासन उन व्यवस्था का अर्थ से लगाया जाता है जो विद्यालय का नेता या फिर अपने साथियों की सहायता से विद्यालय के प्रति यानी डेली रूटीन का कार्य करता हो। अध्यापक छात्र मिलके शिक्षा की प्रक्रिया को आगे बढ़ा रहे होते हैं, तो वो आपका इंटरनल एडमिनिस्ट्रेशन होता है। दोस्त इस की पॉइंट को आप लोग यहाँ पे समझ लीजिएगा। आज की लास्ट पॉइंट आप लोग और समझ लीजिए, शिक्षा के प्रशासन का आधार यानी बेसिस ऑफ एजुकेशनल एडमिनिस्ट्रेशन की बात करेंगे। सबसे पहला पॉइंट यहाँ पे आपको पढ़ना है शैक्षिक उद्देश्य। अब देखो बस हम आपको थोड़ा सा ना दर्शन वगैरह में लेके चलेंगे और बड़ा की पॉइंट बताएंगे। और जो बच्चे महाराजा सुहेल देव से हैं या MSDSU से हैं वो तो दर्शन से बखूबी परिचय हो गए हैं। देखो दोस्त हम ये अगर दर्शन शब्द आपको इसमें देखने को मिले तो दर्शन का मतलब हम ये कहेंगे विचार से, ठीक है। दर्शन का मतलब हम क्या कहेंगे तो कहोगे सर जी दर्शन का मतलब आप हमें ये बताना चाह रहे हैं विचारधारा से, ठीक है, विचारधारा से, ठीक है, विचारधारा से बताना चाह रहे हैं। ध्यान से मेरी बात को समझिएगा। अच्छा ये बताओ अगर हम शिक्षा प्रशासन का उपयोग करना चाहते हैं यानी अपने स्कूल में एजुकेशनल मैनेजमेंट का उपयोग हो रहा है तो सबसे पहले उसका आधार क्या होना चाहिए? सबसे पहला आधार यह होना चाहिए शैक्षिक उद्देश्य। अगर आप किसी को कंट्रोल करना चाहते हो, किसी पे अपना अधिकार स्थापित करना चाहते हो, किसी को सही दिशा दिखाना चाहते हो, तो कुछ ना कुछ तो उद्देश्य होना चाहिए। तो सबसे पहला उद्देश्य क्या होना चाहिए? तो शैक्षिक उद्देश्य। एग्जाम्पल के तौर पे हम आपको यह बताना चाह रहे हैं कि देखो हर समाज का कोई ना कोई तो दर्शन होता है, और दर्शन का मतलब हम विचारधारा की बात यहाँ पे कर रहे हैं। हर समाज की कोई ना कोई विचारधारा होती है और उस विचारधारा को अच्छी विचारधारा को सुचारू रूप से चलाने के लिए, सुचारू रूप से कंटिन्यूअस उसको चलाने के लिए किस पे उत्तरदायित्व तो जाएगा? तो कहोगे सर जी शिक्षा के रूप में देखा जाए तो शिक्षा प्रशासन पे जाएगा। तो शैक्षिक उद्देश्य का मतलब, कहने का मतलब है जो समाज का रीति रिवाज है, जो समाज के वैल्यू है, जो समाज के मूल्य है, जो समाज के कल्चर, जो समाज के सिविलाइजेशन है, जो समाज के कल्चर संस्कृत है उन सबको संजो के रखना, उन सबको अच्छे से प्रेषित करना, आगे नेक्स्ट पीढ़ी में बना के रखना ही आपका शैक्षिक प्रशासन का पहला आधार होता है। तो उम्मीद करते सबसे पहले आधार को समझ गए होंगे, शैक्षिक उद्देश्य। शैक्षिक उद्देश्य क्या कहता है, जो भी आपके एक तरीके से आपके सोशल वैल्यूज हैं उनको यदि हम अपने एजुकेशन में अडॉप्ट करना चाहते हैं तो शिक्षा प्रशासन के माध्यम से अडॉप्ट करेंगे, ये आपका शैक्षिक उद्देश्य कहता है। ठीक है, आइए आइए एक अगला पॉइंट समझिए, सामाजिक आधार, यानी आपके शैक्षिक प्रशासन का अगला आधार होना चाहिए सामाजिक आधार। देखो जो अभी आप ऊपर ये वाला आधार पढ़े हैं शैक्षिक उद्देश्य वाला, थोड़ा बहुत सिमिलर आपका है सामाजिक आधार भी, यानी सोशलॉजिकल बेसिस भी यही कहता है। शिक्षा एक सामाजिक प्रक्रिया है, शिक्षा एक गतिशील प्रक्रिया है, उसकी कार्यविधि और उसका एवं प्रशासन विभिन्न सामाजिक घटकों पर निर्भर करता है। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे हम ये कहते हैं, अगर ये बताओ देश की जो संस्कृति है वो शिक्षा प्रशासन में प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष रूप से स्वयं को परिलक्षित करती है, इंपॉर्टेंट है। जैसे अभी एग्जाम्पल के तौर पे आप ये चले जाएंगे, अभी आप यूएसए चले जाएंगे, यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका चले जाएंगे, वहां पे आप देखेंगे शिक्षा पद्धति अलग है, वहां पे स्कूल मैनेजमेंट अलग है, वहां पे जो मूल्यांकन होता है वो इंटरनली मूल्यांकन अधिक होता है, बालकों पे अधिक रुचि दिया जाता है, बालकों पे अधिक ध्यान दिया जाता है। अभी यदि आप भारत के एजुकेशन सिस्टम की बात करें, यहाँ पे एक्सटर्नल एग्जाम पे बहुत जोर दिया जाता है, फेल और पास पे ही बहुत जोर दिया जाता है। तो सामाजिक आधार यानी जो देश की संस्कृति है, जो देश की शिक्षा प्रशासन है, जो शिक्षा व्यवस्था है भैया, वो भी आपके शिक्षा प्रशासन को प्रभावित करता है। तो उसी प्रकार से आप शिक्षा प्रशासन का डिफाइन करते हो जो समाज का आधार है, जो सोशोलॉजिकल बेस है। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट हो जाता है, यानी शिक्षा समाज से यही अपेक्षा करता है कि वह उसकी संस्कृति की रक्षा करे, जो समाज में जो आपके कल्चर है, यदि जो उसमें रीति रिवाज है, आपका एजुकेशन, आपका समाज शिक्षा से ये एक्सपेक्ट करता है कि भैया हमारे संस्कृति को आप बना के रखो, और उस संस्कृति को, उस कल्चर को, उस रीति रिवाज को बना के रखेगा कौन, तो कहोगे सर जी वो बना के रखेगा हमारा शैक्षिक प्रशासन। तो सामाजिक आधार भी आपका क्या होता है, आपके एक तरीके से इस पॉइंट को, यानी शिक्षा प्रशासन का दो आधार हम लोग पढ़ चुके। सबसे पहले शैक्षिक उद्देश्य होना चाहिए शिक्षा प्रशासन का पहला आधार, दूसरा आधार सामाजिक आधार होना चाहिए, और तीसरा एंड लास्ट आधार यहाँ पे दोस्त क्या होना चाहिए, तो मनोवैज्ञानिक आधार। मनोवैज्ञानिक कहने का मतलब है बालक की रुचियों, जैसे एग्जाम्पल के तौर पे समझिए, ठीक है, बालक की रुचियों, ठीक है, बालक की रुचियों एग्जाम्पल के तौर पे यह समझिए, अगर जहां मनोवैज्ञानिक की बात कर लें तो आप सबको पता है कि जब भी आप प्रशासनिक कार्य कर रहे हो, जब किसी बालक पे यदि अधिकार या सत्ता का उपयोग कर रहे हो, या फिर उस पर एक तरीके से आप कहने को नियंत्रण करने का प्रयास कर रहे हो, तो हमेशा मनोवैज्ञानिक आधार को बेस बनाइए, यानी बालक को रुचियों को ध्यान में रखिए। यानी एक तरीके से आपका विषय वस्तु केंद्रित किस पे होना चाहिए, बालक पे केंद्रित होना चाहिए। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है। यानी शिक्षा, शिक्षा प्रशासन या अन्य प्रशासनों से भिन्न होता है, क्योंकि यह क्योंकि उसका संबंध व्यक्ति के विकास से होता है, इसीलिए आपका लोक प्रशासन से शिक्षा प्रशासन अन्य भी माना जाता है, क्योंकि ये बालक की रुचियों पे जोर देता है, बालक की एक तरीके से एजुकेशन पे जोर देता है। अन्य प्रशा-, अन्य प्रशासनों में व्यक्ति के विकास पर ध्यान देना इतना जरूरी नहीं माना जाता, बल्कि एक तरीके से शिक्षा, शिक्षा प्रशासन में बालक के विकास पे, बालक के व्यक्तिगत मूल्यों पे, समाज के मूल्यों पे अधिक जोर दिया जाता है। इसीलिए आपका शिक्षा प्रशासन का अगला आधार क्या होना चाहिए, कहोगे सर जी मनोवैज्ञानिक आधार होना चाहिए, साइको-, साइकोलॉजिकल बेस, बेसिस होना चाहिए। ये भी पॉइंट इंपॉर्टेंट होता है। शिक्षा प्रशासन एक गतिशील प्रक्रिया है, नोट पॉइंट लिख लीजिएगा। और जिसका केंद्र बिंदु क्या होता तो बालक होता दोस्त। इस की पॉइंट को अपने एक तरीके से ब्रेन में फिट कर लीजिएगा कि शिक्षा प्रशासन का एक गतिशील प्रक्रिया है और जिसका केंद्र बिंदु एक बालक है, और इसी को ध्यान में रख के ही आप शिक्षा प्रशासन का संचालन कर सकते हो, ठीक है। इसी के बारे में यहाँ पे एक तरीके से ग्राहम बेलफोर क्या कहते हैं, शिक्षा प्रशासन का उपयुक्त उद्देश्य उपयुक्त बालकों को उपयुक्त शिक्षा द्वारा उपयुक्त शिक्षा उपलब्ध आर्थिक साधनों का उपयोग करके सुविधापूर्वक प्राप्त करने में सहायता प्रदान करना ही शिक्षा प्रशासन का मुख्य उद्देश्य होता है। और इसी पॉइंट को हम लोग निष्कर्ष के रूप में समाप्ति करेंगे कि यानी शिक्षा प्रशासन होता क्या है, तो एक उपयुक्त बालक को ढूंढना जो शिक्षा को ग्रहण करने में सक्षम है और उसको उपयुक्त अध्यापक प्रोवाइड करना, और यही शिक्षा का मुख्य उद्देश्य होता है। और यदि शिक्षा प्रशासन की और बात करें तो भैया आप प्लान करना, ठीक है, यानी यहाँ पे हम नियोजन की बात करेंगे, प्लानिंग करना, नियोजन करना। यहाँ पे आप क्या करोगे तो कहोगे सर जी व्यवस्थापन करना ही शिक्षा प्रशासन का मुख्य उद्देश्य होता है, यही आपके ग्राहम वेलफोर कहते हैं शिक्षा प्रशासन के बारे में, ठीक है। और यही के लास्ट पॉइंट में नोट पॉइंट समझ लीजिए कि शिक्षा प्रशासन फाइल केंद्रित ना होकर कि व्यक्ति केंद्रित होना आवश्यक होता है। देखो शिक्षा प्रशासन ये नहीं कहता कि आप बालकों को एक फाइल के अकॉर्डिंग उसमें कुछ कानून बना दिए उन्हीं के हिसाब से चलिए, नहीं। शिक्षा प्रशासन कहता कि जो व्यक्ति केंद्रित ना करके आप यहाँ पे बालक केंद्रित कहेंगे तो बेहतर होगा। यानी ये बालक के रुचियों पर, बालक की क्षमताओं पे, बालक के एप्टीट्यूड पे, अभिक्षमता पे फोकस करता है आपका शिक्षा प्रशासन, उसी के हिसाब से शिक्षा व्यवस्था का संचालन करता है। तो ये सारी पॉइंट दोस्त यहाँ पे कंप्लीट होती हैं। उम्मीद करते हैं पूरे के पूरे कॉन्सेप्ट को आप यहाँ पे अच्छे से समझ गए होंगे। अब एक बार हम यहाँ पे आपका रिवीजन करा के फिर हम दोस्त यहाँ पे क्लास को ऑफ करते हैं। आप लोग अच्छे से पूरी क्लास को यहाँ पे समझ लीजिएगा और आपकी फर्स्ट क्लास का पूरा पीडीएफ जो है वो हम आपके Telegram channel the perfect study पे आपको प्रोवाइड कर देंगे, वहां से जाके आप लोग एक तरीके से ले लीजिएगा, ठीक है। लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिए Telegram चैनल का। अब एक बार हम आपको यहाँ पे रिवीजन करा दें, थोड़ी सी क्लास लंबी हुई पर आप लोग मैनेज कर लीजिएगा। एक बार दोस्त यहाँ पे यदि हम आपका रिवीजन करा दें तो आप यहाँ पे अच्छे से चीजों को समझ जाएंगे, ठीक है। देखो ध्यान से मेरी बात को यहाँ पे आप लोग समझने का प्रयास करिएगा। अगर यहाँ पे शिक्षा प्रशासन की बात करें हम लोग तो शिक्षा प्रशासन को समझने से पहले आपको शैक्षिक प्रशासन समझना आवश्यक है। और शैक्षिक प्रशासन में प्रशासन होता क्या है, तो हम कह सकते हैं किसी संगठन के कार्यों को सुचारू रूप से चलाना, किसी संगठन की प्रगति के लिए एडमिनिस्ट्रेशन का होना इंपॉर्टेंट है, जरूरी होता ही होता है। और प्रशासन, किस प्रशासन को अंग्रेजी में क्या कहते हैं, एडमिनिस्ट्रेशन।
एडमिनिस्ट्रेशन किस भाषा से लिया गया है, तो लैटिन भाषा के मिनिस्टर से लिया गया, जिसका अर्थ होता है कि दूसरों की सेवा करना। क्या दूसरों की सेवारत में लगे रहना या फिर दूसरों की सेवा भाव से कार्य करना, दूसरों के लिए दूसरों की सेवा करना ही इसका मिनिस्टर का मुख्य रूप से हम ये कह सकते हैं, इसका मुख्य रूप से अर्थ होता है लैटिन, लैटिन लैंग्वेज में, लैटिन भाषा में, ठीक है। अब उम्मीद करते हैं दोस्त पूरी क्लास को आप लोग समझे होंगे। एक बार क्लास को और देखिएगा, कोई कंफ्यूजन कोई दिक्कत रह गई हो तो आप लोग एक तरीके से कमेंट भी कर सकते हैं। और कंप्लीट नोट्स के लिए सेकंड सेमेस्टर के nine double zero double five eight seven three seven one पे संपर्क करके कंप्लीट नोट्स आप ले लीजिएगा। अच्छे से इंग्लिश हिंदी लैंग्वेज में, जिस भी लैंग्वेज में कहेंगे नोट्स आपको प्रोवाइड कर दिया जाएगा, ठीक है। चलिए मिलते हैं दोस्त हम लोग अपने अगली क्लास में। उम्मीद करते हैं आपको पूरी क्लास समझ में आई होगी। एक बार आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करिएगा, अपना फीडबैक दीजिएगा, ठीक है। चलिए मिलते हैं हम लोग अपने अगली क्लास में। सभी भाई बहन अपना ख्याल रखिए, खूब मन से पढ़ते रहिए, मम्मी पापा का नाम रोशन करिए, अच्छे व्यक्तित्व के साथ जीवन व्यतीत करिए। आप सभी अपना ख्याल रखिए। आप सभी भाई बहन को जय हिंद, जय भारत।